नमस्कार, आप देख रहे हैं News1India. मैं हूं आपके साथ पूजा यादव। Pushkar Singh धामी ने बुधवार को Uttarakhand के 12वें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की। राज्यपाल जनरल गुरमीत सिंह ने उनको पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। शपथ ग्रहण समारोह में प्रधानमंत्री मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा मौजूद रहे। मुख्यमंत्री Pushkar Singh धामी के साथ 8 विधायकों ने मंत्री पद की शपथ ली। धामी मंत्रिमंडल में इस बार चंदन राम दास, प्रेमचंद अग्रवाल, सौरभ बहुगुणा को जगह मिली है, जबकि धन सिंह रावत, सुबोध उनियाल, गणेश जोशी, सतपाल महाराज, रेखा आर्य को फिर से कैबिनेट में रिपीट किया गया है। तो ये वो नाम है जिनको फिर से रिपीट किया गया है और उसके अलावा और नए नाम भी हैं। देखिए, मुख्यमंत्री Pushkar Singh धामी के साथ में 8 विधायकों ने शपथ ग्रहण की है। इन 8 में से अगर जिक्र करते हैं सबसे पहले चंदन राम दास का, तो ये चेहरे हैं जो नए हैं। प्रेमचंद अग्रवाल, सौरभ बहुगुणा, इनको जगह दी गई है इस बार। इसके अलावा पुराने चेहरों में धन सिंह रावत, सुबोध उनियाल, गणेश जोशी, सतपाल महाराज और रेखा आर्य हैं जिनको फिर से रिपीट किया गया है। सभी को ही सुबह फोन कॉल पहुंचा था और हमने आपको सबसे पहले इनकी, अ, नाम की कंफर्मेशन को लेकर एक्सक्लूसिव जानकारी दी थी। और देखिए, बड़े-बड़े चैनल्स जो तमाम दावे करते अलग-अलग नामों के, वो हमारे से पीछे रह गए और सबसे आगे रहा आपका अपना चैनल News1 India. News1 India ने आपको सबसे पहले सबसे सटीक खबर दी कैबिनेट को लेकर। हमने बताया कि 8 चेहरे होंगे जो Pushkar Singh धामी के साथ में शपथ ग्रहण करेंगे और जिन 8 चेहरों का जिक्र हमने किया था और उन्हीं के नाम पर भी मुहर लगी है। ये अब आपको शपथ ग्रहण समारोह की तस्वीरें दिखाते हैं जो वाकई अपने आप में ऐतिहासिक तस्वीरें हैं। पहली तस्वीर आप देख रहे हैं जब गणेश जोशी ने शपथ ग्रहण की, सतपाल महाराज ने शपथ ग्रहण की एक वो तस्वीर, और प्रेमचंद अग्रवाल ने संस्कृत में शपथ ग्रहण की। रेखा आर्य, आप देखिए पूरा आप देख रहे हैं कि अपना जो पारंपरिक परिधान है उसको धारण कर पहुंची और बिल्कुल वही उनकी जो अपनी वेशभूषा है वहां की, यानी जुड़ाव लोगों को महसूस हो और एक स्ट्रॉन्ग मैसेज कन्वे हो, इसे पूर्ण तरीके से लोगों तक पहुंचाने के लिए आप देख रहे हैं कि एकदम पारंपरिक परिधान में वो नजर आई। धन सिंह रावत जिनका नाम पहले से ही चल रहा था और हमने कंफर्म बताया था कि आपको धर्म सिंह रावत होंगे ही, धन सिंह रावत होंगे ही। इसके अलावा देखिए सुबोध उनियाल, इनका हम भी जिक्र पहले ही कर चुके थे और हमने आपको बताया था कि चंदन रामदास इस बार नए चेहरा होंगे जो शामिल होंगे। इसके अलावा सौरभ बहुगुणा का जिक्र भी हमने किया था जिनको राजनीति विरासत में मिली है, सौरभ बहुगुणा को भी इस बार मौका मिला है। तो ये वो 8 चेहरे हैं जिन्होंने आज Pushkar Singh धामी के साथ में शपथ ग्रहण की। बड़ा ही ऐतिहासिक लम्हा था, परेड ग्राउंड में भव्य समारोह का आयोजन किया गया था शपथ ग्रहण को लेकर और इसी शपथ ग्रहण समारोह में आप तमाम जो 8 कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं इन्होंने भी पद गोपनीयता की शपथ ग्रहण की, राज्यपाल ने भी शपथ ग्रहण कराई। वो तस्वीरें आपके सामने हैं लगातार, गणेश जोशी से लेकर सौरभ बहुगुणा तक तमाम मंत्रियों की तस्वीरें आपके सामने हैं जब सभी ने पद एवं गोपनीयता की शपथ ग्रहण की। सबसे खास रहा जब प्रेमचंद अग्रवाल ने संस्कृत में और शपथ ग्रहण की। तो ये वो आठ चेहरे हैं जो पुष्कर सिंह धामी की कैबिनेट का हिस्सा हैं। एक बार फिर से बीजेपी को मौका मिला है और बीजेपी ने पुष्कर सिंह धामी को फिर से मौका दिया है और मुख्यमंत्री के तौर पर उनको पहले विधायक दल का नेता चुना गया और उसके बाद आज उन्होंने शपथ ग्रहण की। बेहद ऐतिहासिक लम्हे को और ज्यादा खास बनाने के लिए खुद प्रधानमंत्री मोदी भी पहुँचे और प्रधानमंत्री मोदी ने यहाँ पर देखिए अपनी मौजूदगी दर्ज कराई। खुद अमित शाह भी पहुँचे, जेपी नड्डा भी पहुँचे, राजनाथ सिंह भी पहुँचे। Uttarakhand में नई सरकार का गठन हो चुका है। विधायकों का शपथ ग्रहण पहले ही हो चुका था, आज मुख्यमंत्री का शपथ भी ग्रहण हुआ। अब आइए आपको बताते हैं एक एक करके कि इनका अब तक का राजनीतिक करियर क्या कुछ है, सबकी क्या कुछ खासियतें हैं, कब से किसने राजनीति शुरू की। और सबसे पहले बात हम पुष्कर सिंह धामी की ही करेंगे। देखिए, पुष्कर सिंह धामी की अगर बात करते हैं, Uttarakhand में सबसे कम उम्र के वो मुख्यमंत्री बने हैं और युवा नेता हैं। और खास बात यह है कि पिथौरागढ़ इनकी जन्मभूमि है, खटीमा इनकी कर्मभूमि है। खटीमा से इन्होंने चुनाव लड़ा पिछली बार भी, इस बार भी। 16 सितंबर 1975 में पिथौरागढ़ में ही जन्मे थे पुष्कर सिंह धामी। और बेहद खूबसूरत तस्वीरें इस बार लोकतंत्र की रही हैं। लखनऊ यूनिवर्सिटी से उन्होंने पोस्ट ग्रेजुएट किया है, यानी एजुकेटेड हैं, यंग हैं और सबसे बड़ी बात आरएसएस के प्रशिक्षित स्वयंसेवक रहे हैं। इनका अच्छा खासा तजुर्बा रहा है। लगभग 30 से 33 साल का इनका अपना जो जुड़ाव रहा है वो आरएसएस से, वहाँ पर वो लगातार काम करते रहे, 10 साल तक एबीवीपी से जुड़े रहे। तो ये इनका अपना बैकग्राउंड है, संगठन से कब से जुड़े हुए हैं। दो बार लगातार Uttarakhand के भारतीय जनता भाजयुमो के जो अध्यक्ष ये रहे हैं। इसके अलावा खटीमा से दो बार विधायक ये रह चुके हैं। तो ये आप जान रहे हैं कि पुष्कर सिंह धामी का प्रोफाइल है। अब उनका अब तक क्या कुछ पॉलिटिकल करियर रहा। भगत सिंह कोश्यारी के करीबी माने जाते हैं बेहद। और 2012 में पहली बार खटीमा से बीजेपी के विधायक बने थे। हालाँकि इस बार खटीमा से विधानसभा का चुनाव हार गए, लेकिन फिर भी जनता को वहां की अफसोस हो रहा है कि गलती कर दी। और 17 में खटीमा से ही दूसरी बार विधायक बने, लेकिन तीसरी बार खटीमा की जनता को न जाने क्या गलतफहमी हुई। 4 जुलाई 2021 को Uttarakhand के मुख्यमंत्री बने थे। Uttarakhand में सबसे कम उम्र के ये मुख्यमंत्री रहे। तो ये इनका प्रोफाइल है। 16 सितंबर 1975 को पिथौरागढ़ में जन्मे, लखनऊ यूनिवर्सिटी से पोस्ट ग्रेजुएट किया, दो बार खटीमा से विधायक रहे, आरएसएस के प्रशिक्षित स्वयंसेवक हैं।
और लखनऊ के सरोजनी नगर विधानसभा सीट से चुने गए राजेश्वर सिंह ने भी Pushkar Singh धामी को शुभकामनाएँ दी हैं, ट्वीट कर शुभकामनाएँ दी हैं और ट्वीट कर लिखा है, कुशल नेतृत्व के धनी कर्मठ नेता श्री Pushkar Singh धामी जी को Uttarakhand के मुख्यमंत्री के रूप में पुनः शपथ ग्रहण करने पर हार्दिक बधाई और शुभकामनाएँ। आपके कुशल नेतृत्व और आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के मार्गदर्शन में देवभूमि Uttarakhand प्रगति के नए कीर्तिमान स्थापित करेगा। राजेश्वर सिंह ने यह ट्वीट किया है Pushkar Singh धामी को शुभकामनाएँ देते हुए। अब देखिए, आज अगर बात करते हैं सबसे पहले Pushkar Singh धामी के बाद में कैबिनेट की, कैबिनेट में शामिल होने के बाद अगर शपथ किसी ने की तो वो सतपाल महाराज थे। सतपाल महाराज हरिद्वार में जन्मे हैं और चौबट्टा खाल से चुनाव जीतकर सतपाल महाराज आए हैं। अच्छा खासा उनका पॉलिटिकल बैकग्राउंड है। धामी कैबिनेट में दोबारा मंत्री बने हैं सतपाल महाराज और उनकी कई विशेषताएं हैं। विशेषताओं के तौर पर उनका अपना ज्ञान है। दो बार सांसद और केंद्र में मंत्री भी रह चुके हैं और आ, उनको देखिए चलता फिरता गूगल कहा जाता है। ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेलवे लाइन के लिए उनको श्रेय जाता है सतपाल महाराज को। अपनी बातों के लिए अच्छे खासे हमेशा से प्रचलित रहे हैं। इनकी जो अपनी बोलने की क्षमता है वो बहुत ही जबरदस्त है। चौबट्टा खाल से चुनाव जीत कर आए हैं सतपाल महाराज और आज Pushkar Singh धामी के बाद सबसे पहले उन्होंने ही शपथ ली मंत्री पद की। धामी कैबिनेट में दोबारा मंत्री बने हैं सतपाल महाराज और उनका नाम सबसे पहले था ही कि सतपाल महाराज तो कंफर्म है, कैबिनेट में शामिल होंगे ही। दो बार सांसद रहे हैं, केंद्र में मंत्री भी रह चुके हैं और अब ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेलवे लाइन के लिए उनको पूरा श्रेय जाता है। तो ये उनकी अपनी कुछ अचीवमेंट्स हैं और उनका अपना पॉलिटिकल बैकग्राउंड भी अच्छा खासा है, बहुत ही स्ट्रांग उनका अपना पॉलिटिकल बैकग्राउंड है, अच्छी खासी नॉलेज रखते हैं, केंद्रीय मंत्री भी रहे हैं। चौबट्टा खाल से चुनाव जीतकर सतपाल महाराज आए हैं। उनके नाम के आगे भी महाराज है और उनकी जानकारी के हिसाब से भी और जो उनके पास ज्ञान है उस हिसाब से भी उनकी अपनी अच्छी खासी पकड़ है, अच्छी खासी उनकी फैन फॉलोइंग है। आठ चेहरे शामिल हुए हैं Pushkar Singh धामी की कैबिनेट में, जिनमें से पहला नाम सतपाल महाराज का और उनका पॉलिटिकल करियर क्या है, क्या-क्या उनकी अचीवमेंट्स है वो आपने जान लिया। अब एक एक करके हम क्योंकि आगे बढ़ रहे हैं और जो मंत्री पद की आज शपथ ले चुके हैं उनका क्या कुछ प्रोफाइल है उसका जिक्र हम कर रहे हैं। इनमें एक नाम है प्रेमचंद अग्रवाल का। इन्होंने आज जब शपथ ग्रहण की तो संस्कृत में शपथ ग्रहण की। ऋषिकेश विधानसभा से ये विधायक हैं और चौथी विधानसभा के स्पीकर थे ये। स्पीकर पद के चुनाव की नामांकन प्रक्रिया में एकमात्र नामांकन उन्होंने ही किया था।
इनसे बात की हमारे संवाददाता ने, जरा सुनिए इन्होंने क्या कुछ कहा।
साथ राज्य सरकार के नए मंत्री जो विधानसभा अध्यक्ष थे प्रेमचंद अग्रवाल जी, इनसे बात करते हैं। सर, धामी कैबिनेट में आपको मौका मिला है, आप विधानसभा अध्यक्ष भी रहे, पार्टी के बहुत पुराने कार्यकर्ता विधायक हैं, क्या कहेंगे, ये कितनी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है?
देखिए, मैं पहले तो अपने राष्ट्रीय नेतृत्व का, माननीय प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का, माननीय गृह मंत्री आदरणीय अमित शाह जी का और अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय जेपी नड्डा जी का और यहाँ हमारे माननीय युवा मुख्यमंत्री आदरणीय Pushkar Singh धामी जी का बहुत धन्यवाद कर रहा हूँ, जिन्होंने मेरे पे भरोसा जताया है। और दो तिहाई बहुमत के साथ जिस प्रकार से जनता ने हमें जनादेश दिया है, मैं जनता का धन्यवाद कर रहा हूँ। और निश्चित रूप से जो भी जिम्मेवारी आप जानते हैं कि मुझे आज से पहले भी मिली है, बखूबी निभाने का मैंने प्रयास किया है, इस जिम्मेवारी को भी बखूबी निभाऊंगा और कोशिश करूंगा कि अपनी पूरी क्षमता के साथ ये मेरा प्रदेश, जो हमारा देवभूमि जिसे हम कहते हैं, पूरे Uttarakhand वासियों के उन विश्वासों पे खरा उतरने का हम लोग सब मिलजुल के काम करेंगे, ताकि हमारा ये Uttarakhand अन्य राज्यों से और देश के अंदर उच्च स्थान पर पहुंच सके, ऐसा हम माँ गंगे से और भगवान श्री बद्री विशाल से प्रार्थना करते हैं।
अब मंत्रिमंडल में आप आ गए, अब मंत्रालयों को लेकर भी थोड़ा सा समय लगेगा, क्या चाहते हैं, किस तरीके की जिम्मेदारी मिले?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी का ये विशेषाधिकार रहता है, जो मेरे पे वो जिम्मेवारी या जिस प्रकार से वो विश्वास मेरे पे जताएंगे, मैं उस पर खरा उतरने की कोशिश करूंगा। कोई विशेष विषय मेरा नहीं है, क्योंकि जैसा आप जानते हैं कि जो भी जिम्मेवारी मुझे मिलती है मैं उसी तरह से और क्षमताओं के अनुसार मैं कोशिश करता हूँ, इसे भी मैं अच्छी तरह से निभाऊंगा।
तो ये प्रेमचंद अग्रवाल जी थे जिनका कहना था कि जो भी जिम्मेदारी उन्हें मिलेगी उसे वो बखूबी निभाएंगे। कैमरा सहयोगी राजन बड़ोला के साथ Sudeep Jain, News1India, Dehradun.
Saurabh Bahuguna भी धामी कैबिनेट में मंत्री बन गए हैं। सौरभ सितारगंज से विधायक हैं और पूर्व मुख्यमंत्री विजय बहुगुणा के पुत्र हैं। लगातार दो बार विधायक का चुनाव वो जीत चुके हैं और इस बार उनको Pushkar Singh धामी की कैबिनेट में जगह मिली है। सबसे खास बात यह है कि टेक्नो एक्सपर्ट हैं, अच्छी खासी जानकारी है और जाहिर सी बात है कि आने वाले समय में अब युवाओं के लिए रोजगार के अवसर पैदा करने में उनके इस हुनर का इस्तेमाल किया जाएगा। सितारगंज से दूसरी बार चुनाव जीत कर आए और Pushkar Singh धामी की कैबिनेट में उनको भी जगह मिली है। उनका भी ये पहला मौका है जब वो कैबिनेट में शामिल हुए हैं, लेकिन विरासत में मिली है इनको भी राजनीति।
सौरभ जी पहले तो सौरभ जी पहले तो बहुत बहुत आपको बधाई।
बहुत बहुत धन्यवाद है।
बहुगुणा जी, कहीं ना कहीं ये माना जा रहा था कि यूथ को एक मौका मिलेगा और आप कैबिनेट में आए, इसे कैसे देखते हैं और क्या कहेंगे?
धन्यवाद करूंगा केंद्रीय नेतृत्व का, माननीय मोदी जी का, प्रदेश नेतृत्व का, हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी का, कि उन्होंने मुझको मौका दिया उस प्रदेश की सेवा करने का। और अच्छा लग रहा है कि जो मोदी जी का एक सपना है उसको पूर्ण करने के लिए युवाओं को एक मौका दिया गया है। और मुझे विश्वास है कि ये कैबिनेट जो है आपको Uttarakhand की भावनाओं को आगे बढ़ाते हुए दिखाएगी, Uttarakhand में विकास को धरातल पर उतारते हुए दिखाएगी। और, और पिछली पाँच साल की सरकार में, भारतीय जनता पार्टी की सरकार में ये करके दिखाया गया है, तभी दो तिहाई की बहुमत की सरकार यहाँ पे बनी और मिथक टूटा है कि Uttarakhand में कभी सरकार रिपीट नहीं होती, और उसी भावना को हम आगे बढ़ाएंगे।
सौरभ जी, आप युवा फेस हैं, कैबिनेट में आप आ गए, अब मंत्रिमंडल का एक विस्तार होना है या यूं कहें मंत्रालय बंटने हैं, क्या आपकी कोई चॉइस है या आप चाहते हैं जो भी जिम्मेदारी मिले?
जो जिम्मेदारी मिलेगी, जो मेरे को जिम्मेदारी दी जाएगी, मैं उसको पूर्ण रूप से निष्ठा के साथ उसको निर्वाह करूंगा। और सेवा करने के लिए आपको पद, बहुत बड़े पद, कोई आपको अपने पद की जरूरत नहीं होती। Uttarakhand की सेवा करना हम सबका लक्ष्य है और Uttarakhand को आगे बढ़ाना हमारा। अच्छी टीम है, युवा है, युवा जोश है, प्रदेश युवा है, देश युवा है और युवाओं का ज़माना है। और मुझे पूरा विश्वास है कि सीनियर लोगों भी हमारे कैबिनेट में हैं, उनसे सीखने का भी मौका मिलेगा और प्रदेश को आगे बढ़ाने का भी मौका।
तो सौरभ बहुगुणा ने बहुत अच्छी बात कही है कि कैबिनेट में सीनियर लोग भी हैं, इनसे हमें सीखने को भी बहुत कुछ मिलेगा। कैमरा सहयोगी राजन बड़ोला के साथ Sudeep Jain, News1 India, Dehradun.
और बागेश्वर के चार बार के विधायक चंदन रामदास पहली बार Uttarakhand कैबिनेट में शामिल हो गए। मंगलवार को उन्होंने Pushkar Singh धामी मंत्रिमंडल में मंत्री पद की शपथ ली और बागेश्वर सीट से चौथी बार विधायक बनी हैं और 2007 में अपना पहला चुनाव लड़ा और बागेश्वर सीट से विधायक चुनकर विधानसभा पहुंचे। इसके बाद चंदन रामदास लगातार विधायक चुनते आ रहे हैं।
सरकार में हमारे साथ कैबिनेट मंत्री बने चंदन रामदास जी, इनसे बात करते हैं। चंदन राम जी, आपको पहले ही विश्वास था मैं मंत्री बनूंगा, आपने News1 India पर कहा था और वो विश्वास पूर्ण हुआ। आज आप कैबिनेट में शामिल हो गए, क्या कहेंगे?
मैं न्यूज इंडिया का भी बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा। मुझे इसलिए विश्वास था मुझे जिम्मेदारी मिलेगी। मैं दूरस्थ क्षेत्र से आता हूँ और अनुसूचित जाति का सबसे वरिष्ठ विधायक हूँ। चार बार लगातार जीत के आ रहा हूँ। विधानसभा की कई कमेटियों में अध्यक्ष रहा हूँ, प्राकलन समिति का अध्यक्ष रहा हूँ, अनुसूचित जाति जनजाति समिति का अध्यक्ष रहा हूँ और लोक लेखा समिति में रहा हूँ और पाँच साल में चेयरमैन भी रहा हूँ और पंद्रह साल विधायक का कार्यकाल मेरा है। तो मेरे अनुभव के आधार पर और मेरे व्यवहार के आधार पर मुझे ये जिम्मेदारी दी है। पहले मैं उनका धन्यवाद दूंगा और निष्ठापूर्वक जो संकल्प पत्र हमारा है, जो हमने वायदे किए हैं अपनी जनता के लिए, उनको पूरा करने का काम करें।
क्या मंत्रालय चाहते हैं?
जो जिम्मेदारी मिलेगी उसको ईमानदारी से निभाएंगे।
तो ये चंदन रामदास थे जिनका कहना था जो जिम्मेदारी सरकार देगी उसका निर्वहन करेंगे। हालांकि इन्हें कैबिनेट मंत्री कैबिनेट में आने का पहले ही पूरा भरोसा था। कैमरा सहयोगी राजन बड़ोला के साथ Sudeep Jain, News1 India, Dehradun.
गणेश जोशी भी धामी कैबिनेट में शामिल हुए हैं। जोशी मूल रूप से पिथौरागढ़ ज़िले के रहने वाले हैं। उनका जन्म उन्नीस सौ अट्ठावन में मेरठ में हुआ था। उनके पिता स्वर्गीय श्यामदत्त जोशी भारतीय सेना के जवान के रूप में तैनात थे। गणेश जोशी उन्नीस सौ छिहत्तर से तिरासी तक एक सैनिक के रूप में ही भारतीय सेना में कार्यरत रहे। वर्तमान में वो देहरादून के कालिदास रोड स्थित आवास में रहते हैं। मसूरी से विधायक हैं। यहाँ से लगातार जीत दर्ज करते रहे हैं और धामी के पहले कार्यकाल में भी उन्हें कैबिनेट मंत्री बनाया गया था। देखिए, लगातार चौथी बार चुनाव जीते हैं।
सरकार में पहले भी कैबिनेट मंत्री रहे और दोबारा कैबिनेट मंत्री बने गणेश जोशी जी हैं, जो सैन्य पृष्ठभूमि से आते हैं। मोदी जी को सल्यूट किया है इन्होंने। गणेश जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका News1 India पर, और आज जो ज़िम्मेदारी मिली क्या कहेंगे?
सबसे पहले तो मैं इसके लिए प्रधानमंत्री मोदी जी का, आदरणीय नड्डा जी का, आदरणीय अमित शाह जी का, आदरणीय पुष्कर सिंह धामी जी का कि मेरे जैसे फौज के सिपाही को दोबारा मंत्री बनाकर सेवा करने का मौका दिया, आभार व्यक्त करता हूँ और साथ ही विश्वास दिलाता हूँ जिस भरोसे के साथ मुझे ज़िम्मेदारी दी हम उस भरोसे पर खरा उतरेंगे। सबसे मेरा संकल्प जो सैन्य धाम का हमारा प्रोजेक्ट है उसको पूरा करना मेरी ज़िम्मेदारी होगी और 2024 से पहले हम उसको पूरा करेंगे। जिस दिन वो बनकर तैयार हो जाएगा, जिस प्रकार लोग बद्री, केदार, गंगोत्री, यमुनोत्री को देखने आते हैं, उस सैन्य धाम को देखने लोग यहाँ पर आएँगे। इस भावना के साथ हम इस काम को कर रहे हैं। साथ ही जिस अपेक्षा के साथ हमें पूर्ण बहुमत मिला है, जो अधूरे विकास कार्य हैं उनको हम पूरा करेंगे, क्योंकि मोदी जी का आशीर्वाद प्रदेश की जनता के साथ है और आज हमारी कैबिनेट को उन्होंने अपना आशीर्वाद दिया है, मैं उनका आभार व्यक्त करता हूँ।
सर, मंत्रिमंडल में आपका स्थान है, अब मंत्रालयों को लेकर कब तक स्थिति साफ होगी और जोशी जी की क्या चॉइस है?
जोशी जी की कोई चॉइस नहीं है, सिर्फ सैनिक कल्याण मंत्रालय मेरी चॉइस है। उसके बाद जो मंत्री जी देंगे हम उस पर काम करेंगे, ईमानदारी से काम करेंगे।
तो ये थे गणेश जोशी, जिनका कहना है कि जो भी मंत्रालय मुख्यमंत्री जी अपनी इच्छा से देंगे उसमें वो काम करेंगे और प्रदेश को विकास की राह पर आगे ले जाएँगे। कैमरा सहयोगी राजन बड़ोला के साथ Sudeep Jain, News1 India, Dehradun.
Subodh Uniyal भी धामी कैबिनेट में मंत्री बने हैं। सुबोध उनियाल नरेंद्रनगर से बीजेपी के विधायक हैं और एक बार फिर से उनको मौका मिला है। अच्छा खासा एक्सपीरियंस वो रखते हैं और ज़ाहिर सी बात है उनके एक्सपीरियंस को यूटिलाइज भी किया जाएगा इस बार भी Pushkar Singh धामी की कैबिनेट में। पिछली सरकार में वो प्रवक्ता रहे और अब देखिए मंत्री बने हैं। 2016 में कांग्रेस से बगावत के बाद वो बीजेपी का झंडा उठाने के लिए बीजेपी में शामिल हुए थे और नरेंद्रनगर से चौथी बार वो विधायक बने हैं।
मुख्यमंत्री Pushkar Singh धामी सरकार में राज्य सरकार के वरिष्ठ मंत्री सुबोध उनियाल जी को एक बार फिर स्थान मिला है। उनियाल जी से बात करेंगे। सर, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुभकामनाएँ, बधाई।
धन्यवाद आपको बहुत बहुत।
सर, अब कैबिनेट शपथ आप लोगों ने ले ली है मंत्रिमंडल में, आप मंत्रिमंडल में हैं। कल सर पहली कैबिनेट होनी है, अब आगे की किस तरीके से आगे सरकार बढ़ेगी और प्रधानमंत्री मोदी जी आप लोगों को क्या कह के गए?
देखिए 2017 में एक प्रचंड बहुमत प्रदेश की जनता ने भारतीय जनता पार्टी को दिया और उसके बाद एक मिथक था इस राज्य में कि कोई सरकार दोबारा नहीं आती, लेकिन इस प्रदेश की महान जनता ने पाँच वर्षों के कामों के कारण और मोदी जी के विराट नेतृत्व को देखते हुए एक बार फिर प्रचंड बहुमत देके सारे मिथकों को तोड़ के हम लोगों को एक जिम्मेदारी दी। ये जिम्मेदारी मैं समझता हूँ 2017 की जिम्मेदारी से ज़्यादा है, महत्वपूर्ण है, इसलिए और ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है ताकि जन अपेक्षाओं को पूरा करके इस राज्य को विकास के रास्ते पर आगे बढ़ाया जा सके।
सर, कल पहली कैबिनेट होनी है, क्या एजेंडा तैयार है या कल फॉर्मल कैबिनेट है और कुछ मौके पर ही निर्णय आप लोग ले लेंगे?
निश्चित रूप से पहली कैबिनेट है तो अभी जो मौके पर ही निर्णय लेने की मैं समझता हूँ एजेंडा की तो अभी नहीं पड़ेगी, लेकिन कई यह है कि बहुत महत्वपूर्ण निर्णय लिए जा सकते हैं।
बताया जा रहा है सुबोध उनियाल जी का पोर्टफोलियो हैवी वेट होने जा रहा है और आपने पिछली बार, हालाँकि आपके निक्षा के विभाग थे, पर उद्यान और विशेषकर बागवानी के क्षेत्र में बहुत बड़े काम हुए, कई कई गुना बजट आप भारत सरकार से ले आए, कई कई पॉली हाउस आप ले आए, तो इस बार क्या होने वाला है?
देखिए, निश्चित रूप से कृषि और उद्यान के क्षेत्र में जो हम लोगों ने सुधार किए वो निश्चित रूप से इस, इस राज्य में किसानों की आर्थिकी को मजबूत करने में उनका बड़ा योगदान रहा और यही कारण था कि राज्य में जिस तरह से कृषि के क्षेत्र में हम लोगों ने किसानी की आय को बढ़ाने में काफ़ी कुछ सफलता पाई है, दुगुना करने के जो हमारा संकल्प था, अभी उस यात्रा को आगे बढ़ाने के साथ साथ राज्य में जो संभावना है पर्यटन के क्षेत्र में, ऊर्जा के क्षेत्र में, उद्योगों के क्षेत्र में है, जिससे कि नौजवानों को रोजगार मिल सके, तो वो सरकार की प्राथमिकताएं होंगी ताकि इस राज्य में नौजवानों को, महिलाओं को रोजगार देके उनकी आर्थिकी को मजबूत करके राज्य को आर्थिक रूप से मजबूत किया जाए।
क्या माना जाए सुबोध उनियाल के अगले यही नई तीन, नए तीन विभाग होने वाले हैं?
देखिए, ये निर्णय तो मुख्यमंत्री को लेना है, हाईकमान को लेना है, लेकिन क्योंकि कैबिनेट की एक सामूहिक जिम्मेदारी होती है तो हमारा प्रयास ये रहेगा कि इन सभी क्षेत्रों में, सेक्टर्स में ऐसे काम हो कि जो रोजगार परक योजनाएं बने, और जब एम्प्लॉयमेंट ओरिएंटेड योजनाएं बनेंगी तो निसंदेह रोजगार बढ़ेगा।
तो सुबोध उनियाल जी थे जिनका कहना है कि रोजगार परक योजनाओं पर काम करने की जरूरत है और सरकार जो भी जिम्मेदारी देगी उसका पालन होगा। कैमरा सहयोगी राजन बड़ोला के साथ Sudeep Jain, News1India, Dehradun.
धन सिंह रावत को भी धामी कैबिनेट में मंत्री बनाया गया। धन सिंह रावत श्रीनगर गढ़वाल से विधायक हैं और बीजेपी के शीर्ष नेताओं में शामिल हैं। ऐसे में उनको भी मौका मिला है और वो भी Pushkar Singh धामी की कैबिनेट में शामिल हैं और इनके नाम को लेकर भी हमने पहले कंफर्मेशन दी थी। और मेरे सहयोगी क्योंकि तमाम नए जो कैबिनेट में शामिल हुए नेता उनसे लगातार बातचीत कर रहे हैं और ऐसे में धन सिंह रावत से भी उन्होंने बातचीत की है।
और वहीं धन सिंह रावत की अगर बात करते हो, देखिए एबीपी से जुड़े रहे, बीजेपी प्रदेश इकाई में उपाध्यक्ष का पद ये संभाल चुके हैं। और दोनों बार बीजेपी में देखिए अभी जब चर्चाएँ चल रही थी मुख्यमंत्री के नाम को लेकर तो रेस में भी थे, राम जन्मभूमि आंदोलन में भी खूब सक्रिय रहे।
न्याय करूँगा।
मुख्यमंत्री पुष्कर धामी सरकार में कैबिनेट मंत्री एक बार फिर से पद पर धन सिंह रावत जी ने आज शपथ ली। हमारे साथ धन सिंह रावत जी हैं, धन सिंह रावत जी से बात करते हैं। सर, पहले तो बहुत बहुत बधाई।
धन्यवाद आपका।
सर, एक बार फिर से मौका मिला है, क्या कहेंगे?
देखिए, Uttarakhand की जनता ने जो हमको आशीर्वाद दिया है, हम उसके अनुरूप काम करेंगे। एक अच्छी सरकार चलाएँगे, ईमानदार सरकार चलाएँगे, जीरो टॉलरेंस की सरकार चलाएँगे। और जो हमने दृष्टि पत्र जो है चुनाव में लोगों के बीच दिया था, उस पर हंड्रेड परसेंट अमल किया जाएगा।
सर, कल से सरकार विधिवत काम शुरू करेगी, कल आप लोगों की पहली कैबिनेट भी है, तो अब आगे का क्या प्लान है, किस गति से आप लोग आगे बढ़ रहे हैं?
देखिए, निश्चित रूप से हम लोग जनता में जितने वादे हमने किए हैं उनको पूरा करेंगे। और कल पहली कैबिनेट होने वाली है नई सरकार की, और कल हम कई निर्णय उसमें करने वाले हैं।
सर, आपके पास स्वास्थ्य और आपदा जैसा बड़ा विभाग था और आपने बहुत बेहतर काम किया, विशेषकर स्वास्थ्य के सेक्टर में आपने कोविड पीरियड को देखा, तो क्या माना जाए इस बार और कुछ बहुत महत्वपूर्ण जिम्मेदारी आपको मिलने जा रही है?
देखिए, तो मुख्यमंत्री जी का विशेषाधिकार है, इस पर मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ, लेकिन जो भी विभाग मिलेंगे उन विभागों में अच्छा काम करेंगे।
तो ये धन सिंह रावत जी थे जिनका कहना है जो मुख्यमंत्री जी का विशेषाधिकार होगा विभाग के रूप में वो देंगे और अच्छा काम करे सरकार, जो सरकार ने लोगों से वायदे किए चुनाव में उन्हें पूरा भी करे। कैमरा सहयोगी राजन बड़ोला के साथ Sudeep Jain, News1 India, Dehradun.
Ghaziabad जिला थाना कविनगर इलाके के आरडीसी में दिन दहाड़े लूट की वारदात सामने आई है, जहाँ सोना गिरवी रखकर पैसे देने वाली कंपनी के यहाँ हथियारबंद दो बदमाशों ने लूट की वारदात को अंजाम दिया। कंपनी मालिक के मुताबिक बदमाशों ने चार लाख बयासी हजार नकद समेत पांच लाख अस्सी हजार का सोना लेकर वो यहाँ से फरार हो गए। और फिलहाल आपसे ले रहे हैं इजाजत, आगे भी खबरों का सिलसिला जारी। नमस्कार।